हम उस लोगों के चिलाने के आवाज सुनते हैं जो की असल में गिलगला रहे थे और हमें स्क्रीन पर एक वोड़ देखने को मिलता है जिसमें ये लिखा था कि मैं पूरी दुनिया की भूग खत्म करना चाहता हूं आदे भूखे लोगों को मार कर दूसरे भूखे लोगों को आवा जाती है और उस लेड़ी को रसीर कर ले जाता है और अभी अभी जिस लेड़ी को उस आदमी ने माना था वो और कोई नहीं बल्कि उसकी ही वाइफ थी और बस यहीं से शुरूआत होती है इस मूवी की अब यहां पर पिन यंग्स्टर्स फ्रीडम नाम के एक बंद पड़ा है लिकिन लोकों के अकोडिंग इस टाउन में एससे बच्चा रहते हैं जो कि इन खदानों की गेरी खानों में रहते हैं और इंसानों को मार कर खते हैं लेकिन यह बस टाउन के द्वारा बला गई अफवा थी बेक एक खिलर नोवल लिख राता और इस फ्रीडम ट में सो motherfkinLE हुई थी। अब ये तीनों अपनी को पुद्व पूरी तरह से खली था. फिर jamie नी एक abandon house घर में चला जाता है, G rzeemy नी के लिए Candice और बेक भी उस घर चलाए जाते हैं. लीकिन सबबली कोई परसन महाँपर आता है और Candice की कार चुला कर वहां से ले जाता है, क्यूकि Candice ने कार की चब भी कार में ही छोड़ दी थी, और अब ये थीनों यहाँ पर इस खाली प्रड़े टाउन में फस चुके थे, इन सभी के पास फोन तो थे, लेकिन इस टाउन में कोई सिगन टावर नहीं था, और फोन में नेटवर डाल देता है, और ऐसा करते हैं उसे बेक देख लेता है, बेक Candice की मदद करने के लिए बागता है, लेकिन तब तब बेर हुजी की थी, ये आदमी वही जूग की पर था, जो कि मूवी की स्टार्टिंग में दिखाया गया था, वो बेक को एक एलेक्टिक रोड से शौक दे अब अगें, इस्पिकर से कोई परसन बोता है, और वो उनका वेलकम करता है, वो ये बताता है कि ये दोनों एक स्कूर में है और वो आदमी यहां का प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल माइक में अजीब-जी बाते कहरा था, जैसे कि कोई परसन खाने के लिए कुछ भी कर सकता ह मतलग कोई इंसान खाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और वो मर भी सकता है और किसी को खाने के लिए मार भी सकता है Candice उस आदमी की बातों से परेशान होकर वहाँ पर लगावा CCTV केमरा देख लेती है और वो उसे तोड़ देती है जिसके बदले में स्पिकर से बस सही आवा जाती है Candice को इसके बदले में और कटोर सजा मिले की यहाँ पर बेक खुद को टेप साजाद कर चुका था बेक को यहाँ पर नोरा नाम की लड़की मिलती है जो कि उसे बताती है कि वो और उसके पीता जी दोनों को यहाँ पर केट कर लिया गया है and suddenly यहाँ पर जू कीपर आकर बेक को पानी का गलास ओफर करता है और उसे खानी का लालस देता है लेकिन वो उसे खानी के लिए कुछ भी नहीं देता जू कीपर एक दोर को अनलोग करता है जिसमें बेक ये देखता है कि एक आदमी वहाँ पर अल्रेडी बेटा हुआ है बेक उस आदमी से पूछने की कोशिश करता है कि वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं और उनके साथ यहाँ पर क्या होने वाला है वो अकेला बेटा हुआ आदमी बेक कोई बताता है कि प्रिंसिपल उन्हें यहाँ पर भूखा वर प्यासा रखता है वो उन्हें कई दियों तो खाना नहीं देता और खाने के बदले में उन्हें एक दूसरे से लड़ाई करनी होती है इस खाने की लड़ाई में उन्हें सामने वाले को मारना होता है जिसके बार में उन्हें काना मिलता है और फिर यही प्रक्रिया भाकिस होती है उन्हें हफ्तों तक गोखा रखा जाता है और फिर खाने के लिए उन्हें लड़ाई करने पड़ती है कि उन्हें खाना तभी मिलेगा जब उन दोनों में से कोई एक दूसरे को मार दे बैक लड़ाई करना नहीं चाता था लेकिन प्रिंसिपल उससे कहता है कि वो अगर लड़ाई नहीं करेगा तो इस आदमी से लड़ने के लिए वो केंडिस को बेज़ देगा मतलब कि बैक की जगे इस आदमी से केंडिस लड़ेगी जिससे सुनने के बाद में बैक लड़ाई के लिए रेड़ी हो जाता है लेकिन ये आदमी तो लड़ाई के लिए उतावला हो रहा था या यूँ कहे कि ये खाना खाने के लिए उतावला हो रहा था और फिर दूसरा बार वो इसके डर्दन पर करता है जिससे कि ये आदमी मर जाता है और बैक इस लड़ाई को जीत लेता है बैक की इस जीत के रिवार्ड में प्रिंसिपल उसे खाने के लिए देता है लेकिन बैक ऐसा खाना नहीं खा सकता था और वो ये खाना जूखी पर के एक हाई स्कूल था और प्रिंसिपल केंड़ीस के पास वाले रूम में ही था जिसे केंड़ीस एक होल के सधीर देख सकती थी जहांपर एक आदमी को लाए जाता है या यू कहें कि आदमी के रूप में एक जानवर को छोड़ा जाता है वो आदमी नोरा को उठा कर दिवार पर इतने जोर सा पटकता है कि उसका सिर्फट जाता है और नौरा का खेल यही पर खतम हो जाता है जिसके बाद में ये आदमी नौरा के मास को चाटने लगता है कैंडस को परहे हफ्टों से खाने के लिए नहीं मिला था और खाने के बदले में उसे लड़ाई करनी थी यहाँ पर ये औरत अपनी भूग से एकनी जादा परिशान थी कि वो Candice पर कई वार करती है लेकिन Candice उससे बचकर वो सीजर को छुड़ा लेती है और उसकी आखों में उस सीजर को गुसा देती है जिससे कि Candice से खाने के लड़ाई को जीत लेती है और फिर सड़नली बैक Candice क के बचने का कोई भी रास्ता नहीं है उन्हें जलती माल दिया जाएगा तो भी यहाँ पर जू कीपर आता है Candice की जीत पर उससे एक पीजा का स्लाइस देने के लिए लेकिन बैक उस पीजा स्लाइस को पहले खा लेता है क्योंकि वो उसके लिए एक उर पीजा का स्लाइस ल पीजाना निकलती है वो उसके मूँ में उंगली डालती है और उसे उल्टी करवा कर उसके पेट से निकला हुआ पीजा खा लेती है जिसके बाद में बैक उस मरी हुई औरत के पेट में से सीजर निकलता है और उसे एक दिवार में जाकर चेक करता है अब यह सीन कट होकर उ उसने उन तीनों बच्चों को देखा है और वो आदमी उस डिटेक्टिव को उस जगब पर ले जाता है जहां पर उसने उन्हें आकरी बड़ देखा था इधर इसकूल के अंदर बैक और केंडिस के पास में जू कीपर ख़ड़ा हुआ था और बस वो केंडिस को ही देख रहा बनने वाली है और वो प्रेक्निंड है केंडिस बहुत जबता कमजूर हो चुकी थी त्योंकि उन्हें बहुत टाइम से खाने के लिए कुछ नहीं दिया गया था अब यहां पर जो आदमी डिटेक्टिव को लेकर आया हुआ था वही प्रिंसिपल था जिसका असली नाम था प्रिंसिपल डिटेक्टिव को स्कूल में ले जाकर उसे एक हैमर से मार कर उसे बहुच कर देता है और उसे एक दूसे बूसे बुख के आदमी के सामने लाकर छोड़ देता है उससे लड़ने के लिए और यह बुख का आदमी था नोगा का फादर जू कीपर उस करता है हम देखते हैं कि बैक दिवार में पूरी तरह से होल कर चुका था वो दोनों बस बाहर निकलनी वाले थे कि प्रिंसिपल को पता लग जाता है कि उनका कुछ प्लान है वो उन दोनों को पानी देने के बाहने आता है जिसमें की नींद के दवाई मिली हुई थी जिससे पीने के बाद में दोनों भेयोश हो जाते हैं और जब बेक को होश आता है तो वो एक रूम में होता है जहांपर उसके भाई जेमिनी को कई हफतों से बूखा रखा गया था जुकी पर जेमिनी को खाना दिखाता है चुकि वो कई हफतों से बूखा था और वो खाने के लिए क जीट जाता है, चुकि वो कराटे में ब्लेक बिल्ट था, प्रिंसिपल मोके का फायदा उठाता है, और वो केंडिस के पास जाकर उसे फिजिकल अब्यूस करने लगता है, लेकिं केंडिस उसे चेल से मातर मा से भाग जाती है, बेक भी अपने आपको बचाने की कोशिश करता है, और वो पिंजर के अंदर से ही जू कीपर को पकड़ता है, लेकिं जू कीपर को पकड़ने की कोशिश में उसका हूड उसके उपर से उटर जाता है, और सभी को ये देखने को मिलता है कि जू की पर कोई आत्मी नहीं बलकि एक जली हुई ओरत है, जो कि अपने आपको हर को कुछ था उन नाहीं पीने के लिए बेक यहाथों तक ऐसे ही फसर है और उने बचाने के लिए कोई भी नहीं आया उस गड़े के अंदर उसने और उसकी बीवी ने अपनी बच्ची को मार दिया और उसे खाकर वे दोनों जिंदर रहे एजवे किसमत वाला था लेकिन उसकी चबेट में आ गई जिससे की उसकी पूरी चमर जल गई और वो ऐसी बिखने लगी अब प्रिंसिपल केंडिस और बैक की फाइट जाता था वो उन्हें गन देता है और वहां से चला जाता है जिसके बाद में केंडिस और बैक यहां से भागने की कोशिश करते हैं और वे द चला यहां पर तुननत उस रूम में पूँचता है और इसकोसर बाहर आता है जिसके बाद में बैक बाहर और प्रिंसिपल को गोली मारकर केंडिस को प्रिंसिपल से बैठाता है जिसके बद दोनों अपने कार से वापस शेर की तरफ निटलते हैं और जाते समय रास्ते में बैट केंडिस को प्रपोस करता है लेकिन केंडिस की उंगली इतने ज़्यादा सूजी हुई थी कि उसके उंगली बेरिंग नहीं जाती वो लास्ट सीन में हम यह देखते हैं कि पूलिस स्कूल तक पहुच जाती है जहां से कई सारे लोग मिलते हैं जोके कैट थे और वे हैं भूके भी थे अपने हमारे चैनल को अपी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरू कर लिजे तो कि जल्द कई सारे वीडियोस आने भाले